Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Oiling की वीडियो शेयर करूंगी। आज की वीडियो में कुछ ऐसे स्टेप्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिसे आप ज़रूर Oiling करते टाइम ये वाले स्टेप्स को फॉलो कीजिए। तो गाइस, Oiling करने के लिए मैंने यहाँ पर Mustard oil लिया है। मेरा All time favourite oil है। विंटर एंड समर दोनों में ही मुझे ये वाले ऑयल से Oiling करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इससे मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहते हैं। अपने बच्चों को भी मैं यही वाला ऑयल यूज़ करती हूँ। इसके अलावा Mustard oil के अलावा आंवला ऑयल और कोकोनट ऑयल भी मैं यूज़ कर लेती हूँ, बट Mustard oil मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करती हूँ। तो गाइज़, हमें ना बहुत ज़्यादा ऑयल एक साथ यूज़ नहीं करना चाहिए। थोड़ा थोड़ा ऑयल लीजिए, स्कैल्प पर लगाइए, लेंथ पर लगाइए, मसाज कीजिए। एक साथ आपको बहुत ज़्यादा हैवी हेयर Oiling नहीं करनी है। हमारे बालों पर बहुत ज़्यादा Oiling करने से भी हमारे बाल ड्राई होते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा Oiling करने के बाद जब हम हेयर वॉश करते हैं तो उतना ही शैम्पू बालों पर ज़्यादा यूज़ होता है, जिससे कि हमारे बाल ड्राई हो जाते हैं। इसीलिए हमें Oiling बहुत ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। जितनी हमारे बालों पर नीड है, स्कैल्प पर नीड है, उतनी ही Oiling करनी चाहिए। आप देख सकते हैं कितना थोड़ा थोड़ा ऑयल मैं अपने हाथों पर ले रही हूँ और बालों पर लगा रही हूँ। इस तरह से आपको सबसे पहले स्कैल्प पर ऑयल लगाना है, then आपको लेंथ पर ऑयल लगाना है। अच्छी तरह से हल्के हाथों से आपको बालों पर मसाज करनी है। फोरहेड पर, नेक पर, कानों के पीछे अच्छी तरह से फिंगर से मसाज करनी है। अगर आप इस तरह से Oiling करेंगे तो आपकी हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी कम होगी। अगर आपके हेयर फॉल की प्रॉब्लम कम होगी तो आपके बाल लंबे बनेंगे, घने बनेंगे, मजबूत बनेंगे। अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है या फिर आपकी स्कैल्प काफ़ी ज़्यादा ड्राई रहती है, ईचिंग की प्रॉब्लम अगर आपको रहती है, डेंड्रफ की प्रॉब्लम रहती है, तो सभी का सोल्यूशन एक ही है कि आपको Oiling अपने बालों पर ज़रूर करनी चाहिए। बहुत ज़्यादा अपने बालों को ड्राई ना रखें, ड्रायर का यूज़ बहुत कम कीजिए, नेचुरली अपने बालों को एयर ड्राई होने दीजिए। इसके अलावा जो और भी इलेक्ट्रॉनिक टूल्स हैं जैसे कि स्ट्रेटनर या फिर बालों को ज़्यादा कर्ल मत करें, इससे हमारे बाल डैमेज होते हैं। इन सभी चीज़ों का यूज़ बहुत ज़्यादा कम करना चाहिए। तो देखिए, साथ साथ में आपको मसाज भी करनी है। आप देख सकते हैं बालों में कितनी अच्छी शाइन आई है। थोड़ा थोड़ा ऑयल लेकर सारे बालों पर अच्छी तरह से Oiling की है। एक साथ बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज़ मैंने नहीं किया है। सारी लेंथ एंड स्कैल्प पर अच्छी तरह से ऑयल लग चुका है। इसके बाद थोड़ी देर के लिए मसाज कीजिए अपने बालों पर। फिर आप देख सकते हैं कि मैं कॉम्बिंग कर रही हूँ।
सारे टेंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव कर लिया। इसके बाद आप सिंगल ब्रेड बनाकर रख सकते हैं, बालों को ओपन ना रखें। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। नेक्स्ट वीडियो आप कौन सी देखना चाहते हैं ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आप ना तो कोई कमेंट करते हैं ना ही वीडियो को लाइक करते हैं, तो प्लीज़ गाइज़ वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें और कमेंट भी करें। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए थैंक यू, Bye.